जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग I T sector एक छोटी सी कंपनी जिसका नाम थ्री आई infotech है, इसके बारे में बात करेंगे। जब से कंपनी डिलिस्ट होने के बाद दोबारा रीलिस्ट हुई है तब से इसने अपने बिजनेस मॉडल में बहुत सुधार किए हैं और बिजनेस मॉडल में सुधार होने के चलते इस कंपनी को नए नए ऑर्डर मिल रहे हैं। नए नए ऑर्डर मिलने से कंपनी का बिजनेस ग्रोथ बढ़ रहा है और कंपनी का शेयर प्राइस भी उछाल मार रहा है। ऐसे में इस वीडियो में हम लोग इस कंपनी के बारे में अध्ययन करेंगे और जानेंगे कि अगर हम इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें इसमें कितना फायदा होगा और साथ में यह भी बताऊंगा कि फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से कंपनी इन्वेस्टमेंट करने के लिए कितना सही है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखेंगे यह जो कंपनी है थ्री आई infotech, यह I T sector का एक स्मॉल कैप कंपनी है, पेनी स्टॉक से थोड़ी ऊपरी लेवल की कंपनी है और उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में यह इनकॉर्पोरेट हुई थी, यानी कि उन्नीस सौ तिरानवे में इसका स्थापना हुआ था और उस समय यह आई सी आई सी infotech limited के नाम से जाना जाते थे। इस कंपनी को आई सी आई सी जो बैंक है वही प्रमोट करता था। बाद में यह कंपनी डिलिस्ट हुई डिलिस्ट हुई थी क्योंकि इसका मैनेजमेंट काफ़ी बुरा था। आजकल क्या होता है, मुझे लगता है बिना एम बी ए किए हुए भी डायरेक्टर सब बन जाता है और वो सब जाके कंपनी को चौपट कर देता है। इसने हुआ क्या था इस कंपनी में कि इस कंपनी के जो मैनेजमेंट था, शेयर कैपिटल का वैल्यू एकदम जीरो कर दिया था, जीरो नहीं किया था, नाइन्टी परसेंट तक कम कर दिया था। आप बताइए किसी भी कंपनी का शेयर कैपिटल का वैल्यू अगर नाइन्टी परसेंट तक कम कर दिया जाए तो इसका अगर आपको एक उदाहरण के माध्यम से समझाऊँ तो मान लीजिए आपके पास एक हज़ार किसी कंपनी के शेयर हैं और जब नाइन्टी परसेंट उसका शेयर कैपिटल वैल्यू लेस कर दिया जाता है तो उसका मतलब हुआ कि आपके पास सिर्फ सौ शेयर ही बचेंगे। तो ऐसे में जाहिर सी बात है कंपनी को डिलिस्ट होना था, कंपनी डिलिस्ट हुई, लेकिन बाद में मैनेजमेंट चेंज हुआ, थोड़ा सा बिजनेस मॉडल ठीक किया गया और दोबारा शेयर बाजार में रिलिस्ट हुई पिछले साल अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में। तो अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में जब से कंपनी रिलिस्ट हुई है बिजनेस मॉडल में लगातार चेंजेस करते रहे, मैनेजमेंट भी इसका धीरे धीरे ठीक हो रहा है, स्ट्रांग हो रहा है। उसके बाद देखेंगे अब ये कंपनी काम क्या करती है, इसके ऊपर आते हैं फिलहाल। उसके बाद देखेंगे कंपनी के जो ऑर्डर मिल रहे हैं, इसके बिजनेस मॉडल में सुधार होने चलते हैं, उसके बाद बात करेंगे। अभी समझिए कंपनी काम करती है इंश्योरेंस में, बैंकिंग में, कैपिटल मार्केट में और बेसिकली इन ट्रांजेक्शन का भी इसका बिजनेस और I T sector से तो जुड़ी हुई है ये, इसमें काम करती है। और इसमें भी देखेंगे तो I T services provide करती है। और आज के समय में बात करें तो artificial intelligence, blockchain, robotic process में भी कंपनी काम करती है। चूँकि I T sector से बिलोंग करती है तो जाहिर सी बात है इन सब क्षेत्रों में कंपनी लगी होगी। अब समझिए जहाँ ग्लोबल स्तर पर भी कंपनी अपना जो इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का बिजनेस है वहाँ सर्विस प्रोवाइड करती है। ज़्यादातर एशिया, यूरोप और अमेरिका में कंपनी काम करती है, लेकिन इसका जो मोस्ट रेवेन्यू गेन होता है वो एशिया में जो इसका बिजनेस है उसी से इसका मेन रेवेन्यू गेन होता है। अब जैसे कि मैंने यहाँ बताया कि इसका मैनेजमेंट चेंज हो रहा है और बिजनेस मॉडल धीरे धीरे प्रबल हो रहा है, उसको लेकर लोगों का भरोसा और साथ में जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं उनका भी भरोसा इस कंपनी पर बढ़ रहा है। तो यहाँ आप देखेंगे कंपनी को नए नए ऑर्डर मिल रहे हैं। इस बार कंपनी को सोलह करोड़ बासठ लाख का नया ऑर्डर मिला है, मतलब यह अलग अलग कंपनियां और बड़े बड़े इन्वेस्टर्स की तरफ से मिला है। तो इसमें देखेंगे जैसे विशाल मेगा मार्ट है, धनी लोन से, अमरा राजा बैटरी और भी तमाम कंपनियाँ हैं जिनको लेकर इस कंपनी को इनकी I T service जो है ये I T सेवाएँ काफ़ी बढ़िया देते हैं। तो ये कंपनी I T services provide करने के लिए और बहुत सारे कंपनी धनी लोन्स हो गए, इनका जो ट्रांजेक्शन का बिजनेस है इससे सेवा लेने के लिए भी इन लोगों ने ऑर्डर दिया। तो ये एक अच्छी बात है कि कंपनी को नए नए ऑर्डर मिल रहे हैं। इससे क्या होगा, बिजनेस ग्रोथ बढ़ेगा और साथ में जो रिटेल इन्वेस्टर है उनका भी भरोसा इस कंपनी पर बढ़ेगा, वो इसमें आना चाहेंगे और आ भी रहे हैं।
अब यहाँ समझते हैं कंपनी का फंडामेंटल कैसा है, समझेंगे। मार्केट कैप है कंपनी के ग्यारह सौ पचपन करोड़ रुपया। जैसे कि मैंने कहा है कि एक स्मॉल कैप कंपनी है तो ग्यारह सौ पचपन करोड़ रुपया जिस कंपनी का वैल्यूएशन है उसको स्मॉल कैप कंपनी में ही रखेंगे। और शेयर प्राइस है छाछठ रुपया पैंतालीस पैसा। शेयर प्राइस में देखिए ये हाई लगाया था एक सौ उन्नीस रुपये का और अभी हाई से देखेंगे तो बहुत कम प्राइस पर मिल रहा है। और ये जो एक सौ उन्नीस रुपये का हाई ये दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में ही लगाया था, यानी कि पिछले ही साल, कुछ ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं। और ये हाई अगर क्वार्टर फोर का रिजल्ट इस बार तगड़ा आता है तो हाई को जल्दी ब्रेक करते हुए नजर आ सकता है। अब समझिए कंपनी का बुक वैल्यू है बयालीस रुपये पाँच पचास पैसा, यानी कि बुक वैल्यू काफ़ी शानदार है। बुक वैल्यू किसी कंपनी का जितना अधिक रहे उतना ही अच्छा माना जाता है। और रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए दो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट है। सामान्यतः किसी कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी दस, मतलब अगर स्मॉल कैप कंपनी की बात करें तो दस परसेंट से अधिक होना चाहिए। हालांकि इसका रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत कम है, लेकिन अच्छी बात यह कि निगेटिव में नहीं है। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, इसमें शेयर होल्डर्स और जो लोन का पैसा होता है दोनों लगा होता है आर ओ सी ई में, जबकि आर ओ ई में सिर्फ शेयर होल्डर्स का रुपया लगा होता है। इसलिए अगर आप रिटेल निवेशक हैं तो आपको ज़्यादा आर ओ ई पर ही ध्यान देना चाहिए, ये अधिक होना चाहिए। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो यह है आठ पॉइंट दो आठ परसेंट, तो यह मिला जुला के ठीक है। हालांकि यह भी पंद्रह बीस परसेंट से अधिक होता तो ज़्यादा अच्छा होता। और कर्जे की बात करें तो कंपनी के ऊपर डेप्ट है लगभग एक सौ चालीस करोड़ रुपए का। एक सौ चालीस करोड़ रुपए का कर्जा कुछ बहुत बड़ी बात नहीं है, जबकि देखें कंपनी के पास पाँच सौ बावन करोड़ का रिजर्व भी है, मतलब कैश पैसा है, तो कंपनी जब चाहे इस कर्जे को चुका सकती है। और अगर प्रॉफिट देखें इस कंपनी का तो हम देखेंगे कंपनी प्रॉफिट में नहीं है, कंपनी लॉस में है, यानी कि एक लॉस मेकिंग कंपनी है। इसके पास माइनस तेईस करोड़ का लॉस है और यह लॉस पिछले दो क्वार्टर से बरकरार रह रहा है। इसलिए इस पॉइंट ऑफ व्यू से कंपनी के क्वार्टर फोर का रिजल्ट काफ़ी मायने रखता है। अगर क्वार्टर फोर के रिजल्ट में कंपनी लॉस को कवर करके आ, मतलब प्रॉफिट में आ जाती है तब तो इसके शेयर प्राइस में ज़बरदस्त उछाल देखने को मिलेगा। नए नए इन्वेस्टर्स भी जुड़ेंगे, एफ I I वाले भी जुड़ेंगे, डी I I वाले भी जुड़ेंगे। कुल जमा बात यह है कि इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने तक आप इंतजार कीजिए, रिजल्ट आने के बाद ही नया इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। अगर आप ये वीडियो देखने के बाद सोच रहे हैं कि जाकर इसमें इन्वेस्टमेंट कर देना है तो ऐसी गलती मत कीजिएगा। समझिए इसमें प्रमोटर्स बिल्कुल नहीं है, जीरो प्रमोटर्स हैं। तो एक बात तो स्पष्ट है कि जब प्रमोटर्स नहीं है तो इसमें आसानी से इस, इस कंपनी के शेयर्स को मैनिपुलेट किया जा सकता है, ऑपरेटर्स इसमें हावी हो सकते हैं। जो एफ I I वाला होते हैं विदेशी निवेशक, उनकी हिस्सेदारी भी बहुत कम है, जीरो पॉइंट पाँच एक परसेंट के आसपास है। जबकि हमारे देश के जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स होते हैं उनकी हिस्सेदारी लगभग बारह परसेंट के आसपास। ये थोड़ी सी राहत देने वाली खबर, सिर्फ थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं। और पब्लिक के पास मैक्सिमम शेयर है लगभग सतासी पॉइंट सात छः परसेंट के आसपास। तो यहाँ तक आप बातें समझ गए। अब अगर ओवरऑल बात करें करना क्या है तो वही करना है कि अगर आप इसमें नया इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बेशक क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने तक इंतजार कीजिए। और अगर किसी व्यक्ति के पास पहले से इस कंपनी के शेयर्स हैं तो वो भी आप क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने तक रुकिए। क्वार्टर फोर का रिजल्ट अगर अच्छा आता है और कंपनी एक बार प्रॉफिट में आ गई तो आपको भी प्रॉफिट देकर ही जाएगी, इसलिए आप इसमें कुछ समय दीजिए। और अगर आपका नजरिया लंबी अवधि का है तब तो और बढ़िया है। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो हमें कमेंट में पूछिए, मैं सबके कमेंट का रिप्लाई देता हूँ। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहाँ मैं सबसे तसल्ली और तफसील से बात करता हूँ, समय देकर उनकी समस्या को दूर करने का प्रयास करता हूँ। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।